Hello students, welcome to the course of ICT and today's topic is use of technology in classroom. तो सबसे पहले हम उन पॉइंट्स को जान लेते हैं जिनके बारे में हम इस Lecture में डिस्कशन करने वाले हैं। तो वो पॉइंट्स हैं, देखिए स्मार्ट क्लास के बारे में हमें जानना है, स्मार्ट क्लास क्या होता है, राइट। इसके बाद में हमें जानना है कि जो डिजिटल बोर्ड होता है, जो डिजिटल ब्लैक बोर्ड या वाइट बोर्ड जो होते हैं वो क्या होते हैं, ठीक है, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। और उसके बाद में हम समझेंगे कि जो Technology है वो क्लासरूम में उसका यूज़ कैसे हो रहा है, ठीक है, तो ये हम समझेंगे। तो ये तीन चीज़ें जो हैं इस Lecture में हमें डिस्कस करना है, राइट। तो सबसे पहले जानते हैं स्मार्ट क्लास क्या होता है, राइट। देखिए, स्मार्ट क्लास जो होता है वो डिजिटल Technology को यूज़ करता है ताकि लर्निंग जो प्रोसेस है लर्निंग का वो इन्हेंस हो सके, राइट। क्या हो सके, जो लर्निंग प्रोसेस है वो इन्हेंस हो सके, राइट। दूसरी बात, जो ऑडियो और विजुअल एड्स होते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं कि जो लर्निंग प्रोसेस है उसको और बेहतर बनाने में सहायक होते हैं, राइट। ताकि जैसे कि हम एग्जांपल के तौर पे देख सकते हैं कि जब हम लोग लर्निंग ट्रेडिशनल तरीके से करते हैं तो उसमें चाक बोर्ड होता है, ठीक है, इसके बाद में टीचर एक्सप्लेन करता है चीज़ों को, राइट। लेकिन जो स्मार्ट क्लास होता है वो Technology से लैस होता है, उसके अंदर जो जैसी रिक्वायरमेंट होती है उस तरीके के सॉफ्टवेयर्स लगे होते हैं, ठीक है, डिजिटल बोर्ड्स लगे होते हैं, कैमराज लगे होते हैं। तो इस तरीके का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर होता है ताकि जो है चीज़ों को लाइव दिखाया जा सके, राइट, ताकि कंटेंट जो है वो जो मटेरियल है, टीचिंग मटेरियल, ठीक है, उसको लाइव दिखाया जा सके। दूसरी बात ये होती है कि जो स्मार्ट क्लास होता है उसके अंदर चीज़ों को लाइव करने के अलावा, है ना, किसी भी सब्जेक्ट पे इमीडिएट जो है कंटेंट जो है ला के डिस्प्ले किया जा सकता है ना। इंटरनेट के माध्यम से कनेक्टेड होता है बोर्ड और उसके ऊपर कोई भी मैटर सर्च करके ला के डिस्प्ले किया जा सकता है इमीडिएटली, जैसा भी जैसी रिक्वायरमेंट हो, है ना। तो एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात, जैसा कि आप देख रहे हैं कि कुछ स्पेशलाइज्ड Software डिजाइंड होते हैं, ठीक है, ताकि जो नीड है क्लास की, है ना, जो नीड है क्लास की वो क्या हो, हो पाए, वो ऑप्टिमाइज़ हो सके, है ना, जो क्लास की नीड है वो क्या हो पाए, ऑप्टिमाइज हो सके, राइट। जैसे यूनिवर्स यूनिवर्सल जिसको सॉल्यूशंस बोलते हैं, ठीक है, यूनिवर्सल सॉल्यूशन की तरह कि जो सारे कॉमन एक इशू हो उससे रिलेटेड सॉफ्टवेयर्स उसके अंदर लगे हों, ताकि इसको जो जो लर्निंग प्रोसेस है, ठीक है, वो क्या हो सके, वो ऑप्टिमाइज़ हो सके, ठीक है। अच्छा, इसके बाद में देखिए और क्या होता है, देखिए, दूसरी बात ये लिखी गई है कि जैसे आप देखते हैं video कॉन्फ्रेंसिंग में कि रेज़ हैंड वाला एक फ़ीचर होता है, राइट? कि जैसे आप क्लासरूम टीचिंग को देखते हैं कि अगर किसी को कोई क्वेरी है किसी की और वो कुछ पूछना चाहता है तो वो अपना हाथ अपना रेज हैंड करके मतलब अपने टीचर से पूछता है, राइट? तो वही स, वही सेम फीचर जो है यहाँ पे डिजिटली उसको ऐड ऑन किया गया है video कॉन्फ्रेंसिंग के अंदर। और रेज हैंड किया कर रहा है कोई मान लिया तो इसका मतलब कि वो कुछ पूछना चाहता है, राइट? तो वहाँ पे जैसे ट्रेडिशनल तरीके से उसको आंसर किया जाता है, वैसे यहाँ पे डिजिटल तरीके से उसको रिस्पॉन्ड किया जाता है, राइट, स्मार्ट क्लास के अंदर। इसके अलावा देखिए जो स्मार्ट क्लास है वो स्टूडेंट्स को इसके पोटेंशियल के बारे में भी सीखने को ये यूज़ होता है, राइट। दूसरी बात कि इसके अलावा जब ये इनोवेस इनोवेटिव जो है आइडियाज़ उसके अंदर आ, आ रहे होते हैं स्मार्ट क्लास और इस तरीके के कल्चर को लर्न करके, तो आ, कुछ और इन्हेंस उसके अंदर उसके दिमाग में चीज़ें आती हैं तो नया कुछ डेवलपमेंट कर सकता है वो इस इसी से रिलेटेड या इसके अलावा और किसी भी स्ट्रीम में वो बेहतर कर सकता है, राइट। इसके अलावा देखिए कि जो इसका की पार्ट है कि जो Lecture होते थे, राइट, तो वो अब ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेक्टिव होने लगे हैं ना, और ये जो लर्निंग है वो स्टूडेंट्स को वो वो बेटर होने लगी, उसकी लर्निंग जो है वो बेटर होने लगी। अब उसका जैसे आप प्रोजेक्टर का रोल, computer का रोल जो इंफॉर्मेशन एक्सचेंज होने में हो रहा है, राइट, जब क्लास डिजिटली हो रही है तो जो लर्नर है वो इन्हीं डिजिटल मीडियम के थ्रू जो है वो कनेक्ट होता है, राइट, और इन सर्विसेज को यूज़ करता है। तो एक तो जो उसका इंटरेस्ट होता है थोड़ा सा वो बढ़ जाता है, जैसे ट्रेडिशनल तरीके से उस आज की डेट में अगर देखें तो जो स्टूडेंट का इंटरेस्ट होता है तो डिजिटल के के द्वारा जो है ज़्यादा इंटरेस्ट इंटरेस्ट दिखाता है वो बच्चा, है ना। तो ये जो स्मार्ट क्लास है वो हेल्प करता है कि जो जो क्लास है, ये टीचिंग टीचिंग है वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो, राइट। अब देखिए इम्पोर्टेंस क्या है स्मार्ट क्लास का, ठीक है। तो इम्पोर्टेंस ये है कि जैसे जो स्टूडेंट ऐसे हैं जो फिज़िकली डिसेबल हैं, राइट, तो उनके लिए तो एक तरीके से ये बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है, ये स्मार्ट क्लास, ठीक है, कि वो उनका कुछ मूवमेंट उनको नहीं करना पड़ रहा है, राइट, और एक ही जगह पे लोकेट होके वो अपनी क्लासेस जो है वो ले पा रहे होते हैं, राइट। तो ये उनके लिए बहुत अच्छी बात हो गई है। देखिए स्मार्ट क्लास ये अलाउ करता है स्टूडेंट के को कि वो फिज़िकली जो है क्लास में प्रेजेंट ना होके वो किसी भी टाइम जो है कहीं से भी क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, राइट। दूसरी बात वो अपने हिसाब से वहाँ पे अपने नोट्स प्रिपेयर कर सकते हैं। और तीसरी बात ये है कि जो जो क्लासेस हैं वो प्रीवियस क्लासेस को भी वो लोग यूज़ कर सकते हैं ना, कि अगर वो ऐप्स वगैरह यूज़ करते हैं तो वो जो प्री प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं उसको भी देख सकते हैं। तो ये ज़रूरी नहीं कि आज मान लिया कोई बच्चा क्लास नहीं ले पाया है तो वो आज की क्लास को बाद में नहीं देख सकता है ना। तो प्री रिकॉर्डेड जो लेक्चर्स हैं वो आसानी से फिर से जो है वो देख सकता है, पढ़ सकता है। और ये वही बात हो गई, स्टूडेंट जो है जो स्मार्ट क्लास में थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्ट से पढ़ता है। अब ये स्मार्ट क्लासेस के द्वारा ही पॉसिबल होता है कि जो थिंक जो कंटेंट है उसको लाइव करके दिखाया जाए। जैसे मैप कोई दिखाना है तो मैप को डाउनलोड करके पूरा एक एक पार्ट दिखाया जा सकता है ना, रादर देन ड्राइंग मैप। तो एक तो ये चीज़ हो गई। दूसरी, अगर कोई डायग्राम दिखाना है, कोई इमेज दिखानी है, ठीक है, कोई ऐसा मटेरियल दिखाना है तो उसको लाइव बिल्कुल दिखाया जा सकता है स्मार्ट क्लास के अंदर, स्मार्ट बोर्ड के अंदर ये चीज़ें दिखाई जा सकती हैं, राइट। अब हम लोग बात करते हैं डिजिटल ब्लैक बोर्ड या वाइट बोर्ड जो होता है या डिजिटल बोर्ड जिसको कहते हैं वो क्या होता है। तो देखिए डिजिटल बोर्ड क्या होता है, एक बोर्ड उसी तरीके से जैसे आप वो आपके क्लासरूम में लगा होता है, ठीक है, वो उसी बोर्ड की तरह ही होता है जैसे ब्लैक बोर्ड वाइट बोर्ड आप देखते हैं। और ये बोर्ड जो है वो डिजिटल होता है, राइट, ये computer सिस्टम से कनेक्टेड होता है, है ना। तो अगर इंटरनेट की रिक्वायरमेंट है तो इंटरनेट से कंटेंट को सर्च करके उस पर दिखा दीजिए, या अगर ऐसे ही लिखना है तो उसके अंदर भी डिजिटल पेन है, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स को चूज़ करके लिखा जा सकता है, ठीक है। तो ये एक उसी तरीके का बोर्ड है, बट कंटेंट पूरा पूरा जो सर्विसेज हैं उसकी वो क्या है, डिजिटल है, है ना। कैसी हैं वो, पूरी पूरी डिजिटल है। उसके अंदर एक टूल दिया हुआ है, इरेजर दिया हुआ है ना, आ, उसके अंदर पेन बना हुआ है, राइट, वो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में लिखा जा सकता है, उसके अंदर ड्राइंग की जा सकती है। तो ये पूरा जो है डिजिटल तरीके से चीज़ें हो रही हैं। जैसे मार्कर से लिखा जाता है, चौक से लिखा जाता है, तो यहाँ पे वही चीज़ क्या हो रही है, डिजिटल एक पेन से लिखा जा सकता है ना, उसको एक टच स्क्रीन टाइप का बना हुआ है, तो उसके थ्रू ये पूरी चीज़ें जो है वो लिखी लिखी जाती हैं, ड्रॉ की जाती हैं, राइट। तो डिजिटल बोर्ड उसी तरीके का एक बोर्ड है, बट क्या है, जैसे आपने ऐसे बोर्ड ट्रेडिशनल बोर्ड देखा है, उसी बोर्ड जैसा ही है, बट ये इसमें कंटेंट क्या है वो डिजिटल है, तो इंटरनेट से कनेक्टेड है, तो इसका मतलब है इंटरनेट से डेटा ला के हम उस पर डिस्प्ले करा सकते हैं, दिखा सकते हैं, है ना। या अपनी अपने तरीके से कुछ लिखना पढ़ना है या कुछ शो करना है, कुछ ड्रॉ करना है तो वो दिखा सकते हैं। दूसरी बात कि प्री रिकॉर्डेड कंटेंट है तो उसको उसके ऊपर डिस्प्ले कराया जा सकता है। जैसे आप देखते हैं कि Projectors के अंदर लगा देते हैं, वो लोग दिखाई देते हैं, उसी तरीके से यहाँ पे प्री रिकॉर्डेड जो कंटेंट है वो उसके ऊपर ला के दिखाया जा सकता है ना। तो डिजिटल वाइट बोर्ड या ब्लैक बोर्ड या डिजिटल बोर्ड जिसको कहते हैं, ठीक है, तो उसके थ्रू ये तीनों काम हो सकते हैं कि इंटरनेट से कनेक्टेड मटेरियल हम लोग डाउनलोड करके दिखा सकते हैं, है ना। दूसरी बात जो प्री रिकॉर्डेड कंटेंट है उसको डिस्प्ले कर सकते हैं, और तीसरी बात जो जैसे ट्रेडिशनली लिखा जाता है, बोर्ड पे ड्रॉ किया जाता है, उस तरीके से भी काम किया जा सकता है, है ना।
ये डिजिटल बोर्ड की ज़रूरत क्या है, आवश्यकता क्या है ना? तो डिजिटल बोर्ड देखिए, पहली चीज़ तो ये कंटेंट को बहुत अच्छी तरीके से हम लोग उसको उस बोर्ड के ऊपर डिस्प्ले करा सकते हैं, है ना। तीस दूसरी बात कि कोई भी सब्जेक्ट मैटर हो उसके ऊपर उससे रिलेटेड मटेरियल जो है इमीडिएटली सर्च करके डिस्प्ले किया जा सकता है, है ना। तीसरी बात जो रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं, स्टडी मटेरियल्स हैं, है ना, उनको आसानी से जो है उस पर रिप्रेजेंट किया जा सकता है। तो और उसके बाद में जो राइटिंग है या ड्राइंग है कंटेंट को वो अच्छे तरीके से हो सकता है, है ना। तो ये इस तरीके से डिजिटल बोर्ड जो है का यूज है और इसकी इम्पोर्टेंस है, है ना, कि आसानी से चीज़ें जो है उसके ऊपर उससे काम किया जा सकता है उसके ऊपर। अब देखिए हम लोग बात करते हैं कि use of technology in education है, शिक्षा में जो तकनीकी है उसका प्रयोग। तो देखिए इसमें कई सारे पॉइंट्स हैं, एक एक पॉइंट्स को हम ले लेते हैं, ठीक है। जैसे जो Technology है वो मोटिवेटर की तरह काम करता है ना, वर्किंग एज अ मोटिवेटर, है ना। तो Technology जो है मोटिवेटर की तरह क्लासरूम में या एजुकेशन में काम करता है। क्यों, कैसे काम करता है? देखिए अगर टीचिंग जो है Technology के थ्रू हो रही है, ठीक है, तो पहली बात तो जो लर्नर का इंटरेस्ट है वो थोड़ा बना रहता है, क्योंकि चीज़ें जो है, जो कंटेंट है, जो मटेरियल है, ठीक है, लाइव उसको डिस्प्ले हो रहा होता है, है ना, लाइव चीज़ें दिखाई दे रही होती हैं, तो वो उसकी लर्निंग जो है वो थोड़ी इफ़ेक्टिव होती जाती है, वो थोड़ा मोटिवेट होता है पढ़ने पढ़ाई के लिए, है ना, लर्निंग के लिए वो थोड़ा मोटिवेट होता है। तो हम कह सकते हैं कि जो Technology है वो एज अ मोटिवेटर काम करती है। अब देखिए दूसरा पॉइंट आप देख रहे हैं कि इंक्रीजिंग इंटरेस्ट एंड अटेंशन, है ना। तो जैसा कि अभी जस्ट हमने देखा है कि अब जब मोटिवेटर की तरह वो कैसे काम करता है, वो इसी तरीके से काम कर रहा है कि जो लर्नर है, ठीक है, उसके सामने ऐसा इन्वायरमेंट बना हुआ है, ठीक है, कि इस तरीके का इन्वायरमेंट बना हुआ है, ऐसा लर्निंग इन्वायरमेंट बना हुआ है कि वो जब उस पढ़ाई के लिए वो मोटिवेट हो रहा है ना। क्यों? क्योंकि वो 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 कल्चर ऐसा है, उस कल्चर को वो के अंदर जब वो आता है, उसको देखता पढ़ता समझता है, तो उसको थोड़ा ज़्यादा मोटिवेशन आ रहा होता है ना। तो इसी तरीके से यहाँ ये भी पॉइंट है उसी से रिलेटेड बिल्कुल, ठीक है, कि जब मटेरियल्स जो हैं, स्टडी मटेरियल या टीचिंग जो है इतना इफेक्टिव हो रही है, इतना इंटरेस्टिंग हो रही है, तो वो उसका अटेंशन जो है वो ज़्यादा होता है कि उस क्लास के लिए, है ना, कि अगर ऐसा कोई क्लास है, स्मार्ट क्लास है, डिजिटल बोर्ड्स और इस तरीके की चीज़ें Technology यूज़ हो रही हैं, तो उसका अटेंशन, उसका इंटरेस्ट थोड़ा बढ़ जाता है। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट की helping in positive transformation of learning and training, ठीक है। तो देखिए इसका क्या मतलब होता है कि जो ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ लर्निंग है या ट्रेनिंग है, ठीक है, इस प्रक्रिया के दौरान एक समय में छात्रों द्वारा सीखे जाने वाले ज्ञान जो का पूरा पूरा लाभ तभी मिलता है जब वे उसे अन्य क्षेत्रों या विषयों से संबंधित बातों को सीखने या है ना, उसका वास्तविक रूप में जो जीवन का प्रयोग करने में समर्थ हो सकें, राइट। यह कार्य तभी संभव है जब छात्र एक परिस्थिति में सीखी हुई बातों को दूसरी परिस्थिति के स्थानांतरण करने की क्षमता का विकास हो जाए, राइट। तकनीकी साधनों का प्रयोग छात्रों में इस क्षमता के उचित विकास में बहुत ही उपयोगी सिद्ध हो सकता है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट है कि providing reinforcement to learners, right. तो देखिए जो ये लर्निंग प्रोसेस है, ठीक है, उसमें छात्रों को उचित पुनर्बल प्रदान करने के उद्देश्य से तकनीकी साधनों का विशेष महत्व है, है ना। आत्म अनुदेशन तथा स्वशिक्षा से जुड़े सभी शिक्षण सामग्री तथा उपकरण सही भूमिका निभाते हैं और शिक्षण मशीन, computer इत्यादि का प्रयोग जो होता है वो छात्रों को रीइंफोर्समेंट ऑफ लर्निंग के लिए क्या करता है, के लिए आगे मोटिवेट करता है, है ना। नेक्स्ट पॉइंट देखिए कि क्लैरिटी ऑफ कंटेंट, है ना, क्लैरिटी ऑफ कंटेंट। अब क्लैरिटी ऑफ कंटेंट का क्या मतलब है कि जो देखिए जो कंटेंट हैं, ठीक है, जो आ, क्या हैं मटेरियल्स हैं जो लर्निंग के लिए या टीचिंग के लिए यूज हो रहे हैं, ठीक है, वो Technology का यूज़ करके ज़्यादा से ज़्यादा क्लियर उसमें कॉन्सेप्ट्स और उसके अंदर डायग्राम्स और इन सब चीज़ों का यूज़ करके आ, बनाया जा सकता है या प्रिपेयर किया जा सकता है, ताकि जो जब उसका जो एक्सप्लेनेशन हो वो क्या हो सके, वो ज़्यादा से ज़्यादा ईजी हो सके, है ना, क्या हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा इजी हो सके। तो आ, तो इमेज का यूज़ करके, डायग्राम्स का यूज़ करके या चीज़ों को, कंटेंट को अलग-अलग जगह से कंपेयर करके उसको आ, आसान भाषा में रखा जाए ताकि जो कंटेंट है उसकी क्लैरिटी रहे, है ना, क्या रहे, क्लैरिटी। एक पॉइंट देखिए ये रह गया कि best alternative providing direct experience, है ना। तो देखिए प्रत्यक्ष अनुभव प्रदान करने का सर्वोत्तम विकल्प के रूप में तकनीकी साधन है, क्योंकि जिस प्रकार से अनुभव को सबसे अच्छा शिक्षक माना जाता है, परंतु बार ना तो प्रत्यक्ष अनुभव प्राप्त करना संभव हो पाता है और ना ही ऐसा करना शक्ति, समय और धन की दृष्टि से विवेकपूर्ण माना जा सकता है। तो इस तरह प्रत्यक्ष अनुभव देने जैसे ही वैकल्पिक अनुभव अनुभव देने के लिए तकनीकी साधन महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, है ना। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट है कि helpful in satisfaction of individual differences, है ना। तो इसका क्या मतलब होता है कि जैसे एक शिक्षक को कक्षा में छात्रों में बहुत सी भिन्नताएँ दिखाई देने देती हैं, है ना। तो कोई छात्र यह सुनकर ठीक तरह से सीखता है तो कोई देखकर, है ना। तो किसी को किसी के निर्देशन में अकेले या व्यक्तिगत रूप में स्वयं पढ़ने में सुविधा होती है, तो किसी को समूह में या कक्षा अध्ययन में पढ़ना ठीक लगता है। कोई बहुत धीरे सीखता है तो कोई बहुत शीघ्र सीख लेता है ना। तो इस तरह की वैयक्तिक विभिन्नताओं को अधिगम से जुड़ी मांग को तकनीकी साधन से जुड़े हुए उन्नत उपकरणों जैसे शिक्षण मशीन तथा computer इत्यादि से अच्छी तरह पूर्ण किया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, हेल्पिंग इन टीचिंग मैक्सिमस, है ना। इसका क्या मतलब है? तो शिक्षण के सूत्र जैसे स्थूल से सूक्ष्म की ओर, सरल से कठिन की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर, करो और सीखो इत्यादि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को सरल एवं प्रभावशाली बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। एक शिक्षक को अपने शिक्षण में इस प्रकार के शिक्षण सूत्रों का उपयोग करने में तकनीकी साधनों का प्रयोग से बहुत सहायता मिलती है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए कि helpful in creating appropriate interaction and educational environment in class, है ना। इसका मतलब ये हो गया कि कक्षा में उचित अंतः संबंध और शैक्षिक वातावरण बनाने में सहायक, है ना। तो इसका क्या मतलब है? देखिए, तकनीकी जो साधनों के प्रयोग से कक्षा का वातावरण सजीव हो उठता है, है ना। शिक्षण अधिगम कार्य की सफलता कक्षागत स्वस्थ अंतः संबंधों और अनुकूल कक्षा वातावरण पर निर्भर करता है। तकनीकी के प्रयोग से कक्षा में निष्क्रियता तथा बोझिलपन नहीं रह पाता है, राइट। इसके अलावा देखिए, helping in satisfying need of exceptional children, है ना। तो इसका क्या मतलब है कि विशिष्ट विद्यार्थियों की आवश्यकता पूर्ति में सहायक, है ना। तो मुख्यतः देखिए, कक्षा शिक्षण में सामान्य जो बालकों को ही अधिगम संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, लेकिन तकनीकी साधनों के प्रयोग द्वारा इस दिशा में अति विशिष्ट बालकों को भी लाभ मिलता है, है ना। जिन छात्रों को सुनाई नहीं देता उनके लिए दृश्य साधनों के प्रयोग पर जोर दिया जाता है तथा जिन्हें दिखाई नहीं देता उन्हें टेप रिकॉर्डर, रेडियो इत्यादि साधनों के प्रयोग द्वारा छात्रों को उचित अधिगम अनुभव अर्जित कराए जा सकते हैं, राइट। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि helping in solving the problem of indiscipline, मतलब अनुशासनहीनता की समस्या के समाधान में भी सहायक है, ठीक है। तो कैसे? तो छात्रों में देखिए कार्य करने की बहुत शक्ति होती है, परंतु अगर इस शक्ति का सही उपयोग ना करें तो उनमें तोड़ फोड़, उपद्रव, शैतानी इत्यादि अनुशासनहीनता, गलत कार्यों को की ओर मुड़ने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं, है ना। तो तकनीकी साधनों के उपयोग से जहां कक्षा का वातावरण सजीव एवं रुचिकर हो उठता है, वहां छात्रों को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सक्रिय रूप से सहयोगी बनकर मानसिक तथा शारीरिक शक्तियों के उपयोग के रचनात्मक अवसर भी प्राप्त हो सकते हैं, राइट। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट है कि helping in developing mental powers, है ना। तो मेंटल पावर्स को डेवलप करने में किस तरीके से ये Technology जो है वो सहायक है। तो देखिए तकनीकी साधनों के प्रयोग द्वारा छात्रों के मानसिक शक्तियों का विकास बहुत सहजतापूर्वक हो जाता है, है ना। तकनीकी के प्रयोग से शिक्षण अधिगम को या लर्निंग को अधिक सजीव बनाकर छात्रों को कल्पना शक्ति, तर्क शक्ति, निरीक्षण शक्ति, विचार शक्ति, एकाग्रता इत्यादि को विकसित करने के अवसर प्राप्त होते हैं। इसके प्रयोग द्वारा छात्रों में मौलिकता, अन्वेषणशीलता, सृजनात्मक इत्यादि उच्च मानसिक योग्यताओं और क्षमताओं के पोषण विकास के लिए उचित अवसर प्राप्त होते हैं, है ना। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, helping in motivation, scientific attitude and invention power, है ना। तो तकनीकी साधनों का प्रयोग जो है छात्रों में वैज्ञानिक अभिवृत्ति तथा खोज प्रवृत्ति को बढ़ाने में सहायक है, है ना। वैज्ञानिक अभिवृत्ति का विकास करने से छात्रों में विज्ञान के प्रति रुचि तथा इन्वेंशन की प्रवृत्ति को विकसित करने में, उनमें खोज करने की, सीखने की जिज्ञासा को विकसित किया जाता है, राइट। इसके अलावा देखिए बस ये सारे पॉइंट्स थे जो हमें यहाँ पे डिस्कस करने थे, राइट। तो बस इस Lecture में इतना ही, बाकी जो इससे रिलेटेड और पॉइंट्स बचे हुए हैं वो हम नेक्स्ट Lecture में कवर करेंगे। तो thank you, thank you so much.